नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एनसीईआरटी के लाइव इंटरैक्टिव सेशन में और मैं हूँ आपकी मेजबान सिमरन सिंह। आप सभी दर्शक हमारा यह कार्यक्रम देख रहे हैं PMeVIDYA के चैनल नंबर 10 पर। हमसे राब्ता करने का एक और जरिया है, आप जानते हैं हमारा यूट्यूब चैनल है NCERT OFFICIAL। तो अगले आधे घंटे के लिए लेकर आए हैं दसवीं के सभी विद्यार्थियों के लिए हमारा जियोग्राफी यानी Social Science का एक खास कार्यक्रम और हमारा बातचीत का विषय आज बहुत ही दिलचस्प है, तो आप ये ज़रूर देखिएगा, जिसमें हम बातचीत करेंगे कि राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की जीवन रेखाएं कौन-कौन सी हैं और ये आप ही की पुस्तक समकालीन भारत से लेकर आए हैं आपके लिए ये पाठ। और आज हमारे साथ एक मेहमान भी मौजूद हैं स्टूडियो में इसी पर और चर्चा करने के लिए। चलिए उनसे आपका तारुफ कराते हैं। स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं श्रीमती पुष्पा त्रिपाठी जी।
नमस्कार नमस्कार।
नमस्कार मैम, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस सत्र में।
Thank you.
Ma'am retired vice principal हैं डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन से, GNCT Delhi से। तो यदि इस पूरे कार्यक्रम के दौरान ऐसे कोई भी सवाल हैं जो आपके जहन में आते हैं, आप हम तक पहुंचाना चाहते हैं, तो NCERT OFFICIAL के कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताइएगा। साथ ही कॉन्टैक्ट नंबर आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर, इसे भी नोट कर लीजिए, 8800440559। और दसवीं के दसवीं के सभी छात्र एवं छात्राओं के लिए हमारा एक Mail ID भी है, dth.class10@ciet.nic.in। तो मैम, जैसा कि अपने दर्शकों को हमने बताया कि आज हम पढ़ने वाले हैं कि हमारी राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की कौन-कौन सी ऐसी जीवन रेखाएं हैं जो बहुत महत्वपूर्ण हैं। तो चलिए उसी से जुड़ा हुआ अपना ये सत्र शुरू करते हैं।
किसी भी देश की अर्थव्यवस्था कई बातों पर निर्भर करती है और उनमें प्रमुख होते हैं परिवहन, संचार, व्यापार, उद्योग, कृषि और विभिन्न प्रकार की सेवाएँ। इनमें परिवहन के साधन बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं, क्योंकि बिना परिवहन और संचार के साधनों को शेष सारा कोई मतलब नहीं रह जाता है। जिस प्रकार शरीर में धमनियाँ रक्त का संचार पूरे शरीर में करती हैं और पहुंचाती हैं, ठीक उसी तरह से कच्चा माल, औद्योगिक उत्पाद, कृषि उत्पाद और विभिन्न प्रकार की सेवाएँ किसी भी देश में एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने का महत्वपूर्ण साधन होती हैं। तो इसलिए किसी भी देश की राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था को चलाने के लिए परिवहन और संचार बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। तो आइए हम देखते हैं कि परिवहन के साधन कितने प्रकार से होते हैं। पृथ्वी के जो तीन क्षेत्र हैं, तीन मंडल हैं, स्थल, जल और वायु, इन सब पे परिवहन आज मौजूद है। सबसे पहले हम बात करते हैं स्थल परिवहन की। ये इसको हम तीन भागों में बांटते हैं, सड़क परिवहन, रेल परिवहन और पाइपलाइन परिवहन। इसके बाद आता है जल परिवहन। इसको भी हम दो भागों में वर्गीकृत करते हैं। आंतरिक जल परिवहन जो किसी देश के अंदर होता है, नदियों, झीलों आदि में, और समुद्री परिवहन जो समुद्र के जरिए हम परिवहन करते हैं।
तीसरा है वायु परिवहन। इसको हम घरेलू विमान सेवा और अंतर्राष्ट्रीय विमान सेवा दो भागों में बांटते हैं। घरेलू विमान सेवा, और ये हम बाद में इसको डिटेल में देखेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं स्थल परिवहन का जो प्रथम सेगमेंट है सड़क परिवहन। सड़क परिवहन शताब्दियों से लोकप्रिय और सबसे ज़्यादा उपयोगी है। इसका, इसके बहुत सारे कारण हैं। आइए हम कारणों पर ध्यान देते हैं कि सड़कों की निर्माण लागत स्थल परिवहन के दूसरे सेगमेंट रेल लाइन से बहुत कम आती है। दूसरी चीज़, सड़क दुर्गम क्षेत्रों जैसे पर्वतीय क्षेत्र, वनीय भागों आदि में भी बनाई जा सकती है। आप ध्यान दीजिए, जब आप कभी वैष्णो देवी यात्रा पे जाते हैं तो सड़कें कैसे पहाड़ों को काट कर बनाई जाती हैं। इसी तरह आप किसी भी किसी भी पर्वतीय स्टेशन पे जाइए, घूमने जाइए तो आप देखेंगे कि पहाड़ों पे सड़कें बनी हुई हैं। देश के सुदूर कोने में भी सड़क बनी होगी, जबकि वहाँ पे रेल लाइन नहीं गई होगी। अगर हम एक व्यक्ति हैं और यात्रा करना चाहते हैं या कम मात्रा में वस्तु है तो उसको परिवहन करना है तो सड़क परिवहन कम खर्चीला होता है। सड़कें हमें घर तक पहुंचाती हैं। सपोज आपको स्कूल से घर जाना है तो आप सड़क परिवहन ही निश्चित करेंगे। अगर आप कहीं बाहर से आते हैं, जैसे हम अपने किसी दूर जगह गए हों, वहाँ से हम ट्रेन से आएँ, तो हम रेलवे स्टेशन से घर तक सड़क परिवहन के ही माध्यम से जाएंगे। इसके अलावा हम आगे देखते हैं कि सड़क परिवहन परिवहन के जो अन्य साधन हैं, जैसे रेल है, जैसे आपका पोर्ट है या मेट्रो है, इन सब के बीच में एक लिंक का काम करती है। ये इस तरह से लिंक्ड है कि आजकल मेट्रो सेवा हो या रेल सेवा हो, सभी के अधिकारी चिंतित रहते हैं कि इसको हम सड़क परिवहन से कैसे कनेक्ट करें। कल्पना करिए कि एक पोर्ट पर कोई सामान उतरता है, उसे मंडियों तक ले जाने के लिए माल गाड़ियों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ट्रक की ज़रूरत पड़ेगी। तो सड़क परिवहन, वायु परिवहन, जल परिवहन, इन सब के साथ एक लिंक का काम भी करता है। भारत एक बहुत बड़ा देश है और बहुत दूर दूर तक फैला हुआ है। यहाँ के ज़्यादातर लोग कृषि करते हैं, तो कृषि प्रधान देश होने के नाते कृषकों को अपनी उपज को मंडियों तक ले जाने के लिए भी सड़क मार्ग ही सबसे सुविधाजनक होता है। मान लीजिए हरियाणा में कोई किसान सब्जी उगा रहा है तो या फूल उगा रहा है, तो उसे दिल्ली की मंडियों में भेजने के लिए सड़क मार्ग ही सबसे अच्छा होगा। वो सब्जियां या फूल ख़राब होने के पहले ही मंडी तक पहुंच जाएंगे।
इतनी, इतने बड़े सड़क जाल को देखने के लिए, संभालने के लिए सड़क परिवहन का वर्गीकरण किया गया है। सड़क परिवहन को हम छह भागों में वर्गीकृत करते हैं। एक स्वर्णिम चतुर्भुज महाराजमार्ग, राष्ट्रीय राजमार्ग, राज्य राजमार्ग, जिला मार्ग, अन्य मार्ग और सीमांत सड़कें। हम अगर इनको समझना चाहें तो स्वर्णिम चतुर्भुज महाराजमार्ग ये हमारे देश के जो चार महानगर हैं, दिल्ली से कलकत्ता, कलकत्ता से चेन्नई, चेन्नई से मुंबई और फिर मुंबई से दिल्ली को इस तरह से जोड़ता है कि एक चतुर्भुज बनता है। ये चारों महानगर देश के आर्थिक उन्नति के लिए बहुत केंद्रीय काम करते हैं। इसके अलावा दो गलियारे हैं, उत्तर में श्रीनगर से दक्षिण में कन्याकुमारी तक उत्तर दक्षिण गलियारा और पूर्व में पोरबंदर से पश्चिम में सिलचर तक पूरा पश्चिम गलियारा। ये इनकी देखरेख एनएचएआई करती है और ये कोशिश की जाती है कि इन राजमार्गों के बीच में कोई बाधा ना आए, इसीलिए इनके रास्ते में किसी तरह की ट्रैफिक लाइट नहीं होती है और इनको फ्लाईओवर्स से कनेक्ट किया जाता है। राष्ट्रीय राजमार्ग भी इसी एनएचएआई के ही अंदर आता है और ये वे सड़कें होती हैं जो देश के मुख्य शहरों को जोड़ती हैं और ये राज्यों की राजधानियों को भी आपस में जोड़ती हैं, जैसे दिल्ली को भोपाल से, लखनऊ को पटना से आदि। ये राजमार्ग मुख्य बंदरगाहों और एयरपोर्ट्स को भी आपस में जोड़ती हैं। राज्य राजमार्ग ये राज्यों की राजधानियों को जिला मुख्यालय से जोड़ती हैं और इनके निर्माण की दायित्व पीडब्ल्यूडी को होता है। जिला मार्ग होते हैं, ये जिले के विभिन्न प्रशासनिक केंद्रों को जिला मुख्यालय से जोड़ती हैं, जैसे डीएम ऑफिस है उसको निगम ऑफिस से या शिक्षा के केंद्र से जोड़ती हैं। इन सड़कों की देखरेख और उत्तरदायित्व जिला परिषद का होता है। अन्य मार्गों में ग्रामीण क्षेत्रों की सड़कें आती हैं। ये सड़कें गांव को गांव से और गांव को शहरों से जोड़ती हैं। प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क परियोजना इन्हीं सड़कों के लिए बनाई गई एक महत्वाकांक्षी परियोजना है, जो कि जिसने कि बहुत ज़्यादा काम किया है ग्रामीण क्षेत्र में सड़कों के लिए और वास्तव में सड़कों सड़कें बहुत उत्तम कोट की और काफ़ी लंबाई में बनाई गई हैं। सीमांत सड़कें आती हैं, ये सामरिक महत्व की सड़कें हैं जो देश की सीमा पर बनाई जाती हैं और इनके निर्माण और देखभाल की जिम्मेदारी बी आर ओ की होती है, यानी बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, जिसे 1960 में गठित किया गया है।
एक बहुत दिलचस्प बात है कि लगभग चार हज़ार की ऊंचाई पर ये लगभग है, हमारे देश के इंजीनियर्स ने सड़क बनाई है जो लद्दाख में लेह में है और ये वास्तव में इंजीनियरिंग का एक बहुत ही अद्भुत नमूना है। उनकी मेहनत का हम कह सकते हैं उदाहरण है और ये सड़कें युद्ध के समय बहुत काम आती हैं। और अगर हम सड़कों की सामग्री के अनुसार देखें तो कच्ची सड़क और पक्की सड़क इन दो भागों में हम विभाजित कर सकते हैं। जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, पक्की सड़कें हमेशा काम आ सकती हैं, जबकि कच्ची सड़कें सर्द उसमें बरसात में ख़राब हो जाती हैं। आप इसमें मैप में देख सकते हैं कि ये उत्तर दक्षिण गलियारा लाल रंग से दिखाया गया है और क्वाड्रिलेंगल यानी चतुर्भुज, स्वर्णिम चतुर्भुज पीले रंग से दिखाया गया है। स्थल परिवहन का दूसरा सेगमेंट रेल परिवहन है और जब हम रेल परिवहन की बात करते हैं तो बहुत सारी भीड़, बहुत सारे लोग हमारे दिमाग में आ जाते हैं। तो रेल परिवहन की अपनी विशेषताएं हैं। सड़क परिवहन की तरह ये उतना सस्ता नहीं होता है रेल पटरी बिछाना, लेकिन एक बार बिछाने के बाद ये काफ़ी सस्ता होता है और बहुत ज़्यादा मात्रा में माल और लोगों को ले जाने के लिए ये सुविधाजनक होता है। जहाँ एक बस में एक साथ पचास साठ लोग ही आ सकते हैं, वहीं पर रेल परिवहन में एक साथ हज़ारों यात्री एक स्थान से दूसरे स्थान हज़ारों किलोमीटर की दूरी कुछ घंटों में तय कर लेते हैं। ये माल ढोने के लिए इतनी अच्छी है कि इसके नाम पर कुछ माल गाड़ियाँ भी हैं और उन माल गाड़ियों से बहुत बड़ी मात्रा में एक स्थान से दूसरे स्थान भारी सामान जैसे लोहा, कोयला, सीमेंट आदि ढोया जा सकता है। भारतीय रेलवे देश का सबसे बड़ा सार्वजनिक क्षेत्र का प्राधिकरण है और इसके कारण देश की अर्थव्यवस्था, उद्योग एवं कृषि का तीव्र विकास हुआ है। सिर्फ अर्थव्यवस्था ही नहीं बल्कि विविधता भरे एक देश के लिए रेल परिवहन एकता का भी कारण बन गया है। सबसे पहली रेल जब बॉम्बे से थाने के बीच में 34 किलोमीटर तक चली थी, तब से आज तक कई हजार किलोमीटर की रेल पटरियाँ बिछाई जा चुकी हैं और यह निरंतर अपने काम में लगा हुआ है, आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक हर तरह की प्रगति के लिए। रेल के पटरियों के बीच में दूरी होती है, आपने देखा होगा, तो उसको हम तीन भागों में बांटते हैं। ब्रॉड गेज, जिसके बीच की दूरी 1.676 मीटर होती है, मीटर लाइन 1 मीटर और नैरो गेज 0.610 किलोमीटर, सॉरी मीटर। ये है गेज की पटरियों के बीच की चौड़ाई उच्चावच के हिसाब से होती है। पर्वतीय क्षेत्रों में ज़्यादातर नैरो लाइन या मीटर लाइन मिलेगी और ब्रॉड गेज समतल जगहों पे मिलेगा। सरकार की कोशिश है कि ज़्यादातर रेल पटरियाँ ब्रॉड गेज के अंतर्गत आ जाएं। भारतीय रेलवे की कुछ समस्याएं हैं अपनी। इसमें आ, हमारे देश में कई हज़ार नदियां बहती हैं, तो जब हम रेल पटरी बिछाया जाता है तो आ, ये नदियां बाधा बनती हैं, ऊबड़ खाबड़ पहाड़ी क्षेत्र हैं, ये प्राकृतिक कारण है। लेकिन यात्रियों की लापरवाही, जैसे समय समय पर चेन खींच लेना या बिना टिकट यात्रा करना, इससे भी रेलवे को बहुत हानि होती है। लेकिन प्राकृतिक समस्याओं से जूझते हुए भी हमारे देश के इंजीनियर्स ने कोंकण रेलवे डेवलप किया है, जो महाराष्ट्र, गोवा और कर्नाटक से होते हुए गुजरती है और इसके रास्ते में आपको आश्चर्य होगा इक्यानवे टनल आते हैं, जिसमें एक टनल एशिया का सबसे बड़ा टनल है। स्थल परिवहन के तीसरे सेगमेंट में पाइपलाइन परिवहन है। पाइपलाइन के जरिए जैसा कि आप जानते हैं कि किसी भी वस्तु, विशेष रूप से तरल पदार्थ को हम एक स्थान से दूसरे स्थान तक परिवहित कर सकते हैं। बहुत सदियों से हम नल से जल प्राप्त कर रहे हैं। ये पाइपलाइन परिवहन का एक बहुत ही प्राचीन एग्जाम्पल है। इसके अलावा आजकल के समय में पेट्रोलियम पदार्थ और गैस भी भेजा जाता है एक स्थान से दूसरे स्थान तक, और कुछ विकसित देशों में तो दूध का भी परिवहन पाइपलाइन के ज़रिए से किया जाता है। पाइपलाइन बिछाने का भी खर्च एक बार में बहुत अधिक आता है, लेकिन उसके बाद धीरे धीरे ये खर्च नील हो जाता है। जब हम इससे सामान भेजते हैं तो बहुत फ़ायदे होते हैं। पेट्रोलियम जैसा पदार्थ बार बार चढ़ाने, उतारने और उसको दूसरी जगह जा कर के निकालने में बहुत टाइम लगता है, लेकिन पाइपलाइन परिवहन से ट्रैफिक की देरी और अन्य सभी समस्याओं से निपटा जा सकता है। इसके अलावा तेल शोधनशालाएँ भी आंतरिक क्षेत्रों में स्थापित की जा सकती हैं। आप देखिए कि मथुरा में एक तेल शोधनशाला है, लेकिन तेल क्षेत्र आसपास नहीं है, तो गुजरात जैसे तेल क्षेत्रों से वहाँ पर तेल आ जाता है। पाइपलाइन परिवहन में मुख्य पाइपलाइंस हैं, आप इनको देख सकते हैं। ऊपरी असम के तेल क्षेत्रों से और गुजरात में सलाया से बीरम गांव और गुजरात में ही हजीरा से बीजापुर और से होते हुए जगदीशपुर मशहूर एच बी जे पाइपलाइन है। इसके अलावा और बहुत सारी पाइपलाइंस हैं जिनका आप अपने बुक में, मैप में देख सकते हैं। इसके बाद हमारे पृथ्वी के दूसरे क्षेत्र, महत्वपूर्ण क्षेत्र जल परिवहन की बारी आती है। जल परिवहन बहुत ही महत्वपूर्ण परिवहन का साधन है। शायद जब पुराने ज़माने में नदियों के किनारे हमारे शहर बसे थे तो इसमें बहुत सारे कारणों में एक कारण ये भी था कि जल परिवहन किया जा सकता था। जल परिवहन में एक तो पथ नहीं बनाना पड़ता है और दूसरा पानी में चलने से किसी भी वाहन को घर्षण नहीं होता है, जिसके कारण ऊर्जा की बचत होती है और यह एक eco friendly means of transport बन जाता है। भारत में बहुत सारी नदियाँ हैं, बहुत लंबी तटरेखा है। इसके कारण लंबी तटरेखा और बहुत सारी नदियों के कारण हम आंतरिक और अंतर्राष्ट्रीय दोनों तरह का परिवहन कर सकते हैं। देश का जो भी व्यापार होता है अंतर्राष्ट्रीय, उसका 95 परसेंट अगर हम वस्तु के संदर्भ में देखें तो समुद्रों द्वारा ही होता है। जल मार्ग के महत्व को देखते हुए सरकारों ने नौ जल मार्ग कुछ राष्ट्रीय जल मार्ग घोषित किए हैं, जिनको हम नंबर से जानते हैं। तो जल मार्ग संख्या एक, ये हमारी मशहूर गंगा नदी पर हल्दिया से इलाहाबाद, जिसे हम प्रयागराज के नाम से जानते हैं, अब वहाँ तक है, ये 1620 किलोमीटर लंबी है। जल मार्ग संख्या दो सदिया व धुबरी के मध्य ब्रह्मपुत्र नदी में है। इसके बाद जल मार्ग संख्या तीन, ये साउथ में केरल में नहर पर है, कोट्टापुरम से कोल्लम तक। जल मार्ग संख्या चार, ये नहरों के काकीनाडा और पुडुचेरी खंड में है, कृष्णा और गोदावरी नदियाँ इसको पानी देती हैं। जल मार्ग संख्या पाँच, मातई नदी और ब्राह्मणी नदी पर पूर्वी तटीय नहर के साथ साथ हैं। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के लिए हमें पत्तनों की आवश्यकता होती है। हमारे देश में पश्चिमी तट और पूर्वी तट दोनों तटों पर पत्तन हैं। पश्चिमी तटीय पत्तन को हम देखते हैं, अगर हम उत्तर से चलें तो गुजरात में कांडला, यहाँ पर आपको कुछ पत्तनों के लिए एक पारिभाषिक शब्द आएंगे, ज्वारी, प्राकृतिक, कृत्रिम। ज्वारी पत्तन वो होते हैं पत्तन जिसमें ज्वार के द्वारा जो पानी ऊपर चढ़ता है उससे पत्तन को सहायता मिलती है। प्राकृतिक पत्तन में पत्तन के लिए सुविधाजनक परिस्थितियाँ प्रकृति के द्वारा ही प्रदत्त होती हैं और कृत्रिम पत्तन में कुछ निर्माण कार्य किए जाते हैं जिससे कि वहाँ पत्तन के लायक परिस्थितियाँ पैदा हो सकें। तो आप देखेंगे कांडला, मुंबई, जवाहरलाल नेहरू पत्तन जो न्हावा शेवा द्वीप में विकसित किया गया है मुंबई के भार को कम करने के लिए। मार्मगांव और न्यू मंगलोर पत्तन लौह अयस्क के निर्यात के लिए मशहूर है। कोच्चि पत्तन एक प्राकृतिक पत्तन है केरल का, जो बहुत ही सुंदर पत्तन है।
बिल्कुल मैम, बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी आप साझा कर रही हैं हमारे सभी दर्शकों के साथ आज के हमारे सत्र से जुड़ी हुई। एक छोटी सी जानकारी मैं आपको देना चाहूँगी, हमारे पास इस सत्र में केवल चार मिनट का समय शेष है।
अच्छा अच्छा, चलिए कोई बात नहीं, हम इसको समराइज करते हैं।
जी।
हाँ, पूर्वी तटीय पत्तन पर आप देख रहे हैं तूतीकोरन, चेन्नई, विशाखापत्तनम आदि पत्तन हैं। इन सब पत्तनों का अपना एक महत्व है। आगे देखिए भारत का प्रमुख पत्तनों का एक मैप है, इसमें आप इनको लोकेट कर सकते हैं और करना चाहिए क्योंकि अपने देश के बारे में जानना बहुत ज़रूरी होता है।
तीसरा और बहुत ही तीव्रतम और आरामदायक परिवहन का साधन है वायु परिवहन। इस परिवहन के माध्यम से हम दुर्गम स्थानों पर सुगमता से जा सकते हैं, तीव्रतम में। और इसमें एयर इंडिया के अलावा बहुत सारी प्राइवेट निजी संस्थाएँ भी हैं जो विमान सेवा देती हैं। जब और पवन हंस नामक एक हेलीकॉप्टर सेवा है, जैसे अगर आप किसी पहाड़ी भाग में जाएँ और चढ़ ना पाएँ तो पवन हंस सेवा आप ले सकते हैं। जब हम अर्थव्यवस्था की रीढ़ की बात करते हैं तो संचार सेवाओं को पीछे नहीं छोड़ सकते हैं। पेंडेमिक के समय में संचार सेवाओं ने जिस तरह से योगदान दिया, चाहे वो शिक्षा का क्षेत्र हो, चाहे वो आर्थिक क्षेत्र हो या बाजार को संभालने में, तो वो बहुत ही सराहनीय था। संचार सेवाओं को हम निजी संचार सेवाओं और जन संचार सेवाओं, इन दो भागों में बांट सकते हैं। निजी संचार सेवा होती है जब हम एक दूसरे से बात करते हैं, हम अपनी बात अपने पिता तक पहुंचाने के लिए चिट्ठी भेजते हैं या फ़ोन करते हैं या इंटरनेट पर संदेश देते हैं। और जन संचार होता है जब हमें अपनी कोई बात पूरी दुनिया को बतानी है, जैसे मान लीजिए कि प्रधानमंत्री को अपनी कोई पॉलिसी घोषित करनी है तो उसके लिए जन संचार के साधन अपनाए जाते हैं, जिसमें रेडियो, टीवी, समाचार पत्र, पत्रिकाएँ, मैगजीन आदि आती हैं। जनसंचार को उपग्रह संचार ने बहुत बड़ा एक पुशअप दिया है, जिसके कारण हमारी संचार सेवा बहुत ही आगे निकल गई है। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार एवं पर्यटन। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार और पर्यटन यानी किसी भी व्यापार के बिना हम किसी भी देश को आर्थिक रूप से मजबूत नहीं बना सकते हैं और व्यापार के लिए ज़रूरी होता है परिवहन। कच्चा माल उद्योगों तक और उद्योगों से मार्केट तक परिवहन के ही साधन से जाता है। आइए हम व्यापार को समझने से पहले इसके कुछ कीवर्ड्स को जानते हैं। व्यापार क्या है? दो राज्यों या देशों या व्यक्तियों के बीच में जब क्रय विक्रय होता है, क्रय विक्रय के माध्यम से चीज़ों का आदान प्रदान होता है, तो उसे हम व्यापार कहते हैं। व्यापारी वह व्यक्ति होता है जो किसी उत्पाद को उपभोक्ता तक पहुंचाता है। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार जब हम दो देशों के बीच में व्यापार करते हैं और बाजार वो हो एक क्षेत्र भी हो सकता है और एक बहुत बड़ा एरिया भी हो सकता है जहाँ चीज़ों का विनिमय होता है। यहाँ आयात और निर्यात शब्द, एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट आपने बार बार सुना होगा। जब हम वस्तुओं को दूसरे जगह भेजते हैं, जैसे हम अपना कपड़ा अमेरिका भेजें तो ये हम निर्यात करते हैं, और अगर हम पेट्रोलियम मंगवाते हैं तो ये हम निर्यात करते हैं। जब आयात और निर्यात का मूल्य बराबर होता है तो ये संतुलित व्यापार होता है। लेकिन अगर हम आयात ज़्यादा करते हैं, आयात का मूल्य सौ रुपये है और निर्यात का अस्सी रुपये, तो यह प्रतिकूल होता है। यानी आयात ज़्यादा होगा तो प्रतिकूल होगा और निर्यात ज़्यादा होगा तो अनुकूल होगा। इसी तरह से पर्यटन भी है। पर्यटन एक व्यापार के रूप में आया है और पर्यटन के माध्यम से एक जगह की अर्थव्यवस्था बहुत तेज़ी से आगे बढ़ती है क्योंकि वो विभिन्न प्रकार की सेवाओं को आगे देता है। बच्चों, इस पाठ के माध्यम से आपने जो कुछ भी जाना है उसे अपने आस-पास के अनुभवों से और अध्ययन से और अधिक सीखिए और जानिए कि हमारे राष्ट्र व्यवस्था, राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की रीढ़ की हड्डी और जीवन रेखाएं परिवहन, संचार, व्यापार आदि हैं।
बिल्कुल मैम, मुझे लगता है कि इस सत्र को पूरा देखने के बाद हमारे सभी दर्शक अब बता पाएंगे कि राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की कौन-कौन सी जीवन रेखाएं हैं, जैसे संचार, परिवहन, व्यापार, पर्यटन, साथ ही साथ उद्योग भी इसका एक अहम हिस्सा है।
धन्यवाद।
उसके बारे में भी और जानकारी देंगे, लेकिन अपने किसी और सत्र में। मैम आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ आज बनने के लिए, यहाँ पर इस सत्र में जुड़ने के लिए और हमारे सभी विद्यार्थियों का मार्गदर्शन करने के लिए।
ठीक है, धन्यवाद। धन्यवाद। धन्यवाद।
तो जितने भी दर्शक हमारे साथ इस कार्यक्रम में जुड़े थे, आप सबका भी धन्यवाद। कहीं मत जाइएगा, कुछ ही समय में वापस लौटेंगे एक और सत्र लेकर। आप देखते रहिए PMeVIDYA चैनल। नमस्कार।